Friends, welcome to my channel Mahila Toofan. दोस्तों, आज की मेरी वीडियो है bold लड़की कैसे बने। हर लड़की चाहती है कि वो स्ट्रॉन्ग बने, bold बने, मेंटली स्ट्रॉन्ग बने। तो कैसे कैसे आप bold लड़की बन सकती हैं और bold लड़की की रियल में मीनिंग क्या है, आप में कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए जिससे कि आप एक bold girl कहलाएं और आपको देखकर कोई भी कहे कि वो लड़की बहुत bold है, उससे पंगा मत लेना नहीं तो फंस जाओगे, वो लड़की बहुत धूर्त है, चालाक है, होशियार है। तो bold का मतलब सिर्फ फिजिकली bold होना नहीं होता है, इसका मतलब होता है कि दिमाग से हम कितने तेज़ तराज हैं और हमारे अंदर किस तरह का एटीट्यूड है और कैसे हम दुनिया पे राज कर सकते हैं अपने दिमाग से, बुद्धि से, और कहाँ हमें कब कौन सी बुद्धि लगानी चाहिए, कब क्या करना चाहिए। तो इन सब बातों का ज्ञान, नॉलेज एक लड़की को होना चाहिए, तभी आप एक bold girl की इमेज किसी दूसरे पे इसका प्रभाव पड़ेगा, जिससे कि आपसे कोई भी गलत व्यवहार करना या पंगा लेने से पहले सौ बार सोचेगा। तो ऐसी कौन सी खास बात आप में होनी चाहिए। तो चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है, जहाँ ज़रूरी हो चुप रहो। कहने का मतलब है जहाँ बिन बोले ही काम चल जाए वहाँ बोलने की ज़रूरत नहीं है। आपको नर्म, सहज और हमेशा शांत रहना बहुत ज़रूरी है, कूल रहना बहुत ज़रूरी है और चुप रहना भी। जैसे कि मैं एग्जांपल देती हूँ कि आपकी दादी अम्मा हैं, नानी हैं, वो पुराने ख्यालात की हैं, खासकर दादी माँ। तो वो कुछ बोलती हैं, आप छोटे कपड़े पहनती हो या देर रात तक घर से आती हो, पढ़ाई करती हो, कुछ भी हो, तो वो कहेंगी कि हमारे समय में लड़कियां ऐसे रहती थी, लड़कियां कम बोलती थी, कम हंसती थी, शर्माती थी, ये सारी बातें या बहुत सारी बातें, ऐसे कपड़े पहनती थी। तो उसमें आपको वहाँ पे उन वहाँ चुप रहना है। करना वही है जो आपका जी करता है, जो आपको अच्छा लगता है। सुनो सबकी, लेकिन करो अपने मन की। करना आपको ज़माने के साथ, टाइम के साथ अप टू डेट रहना है और चलना है। तो वहाँ पे आपको चुप रहना चाहिए। हाँ दादी आप ठीक बोल रही हैं, अब आप जैसा बोलूँगी मैं वैसा ही करूँगी, लेकिन करना वैसा नहीं है। वहाँ पे आपको सो करना है कि हाँ मैं वैसा ही करूँगी, लेकिन करना नहीं है, क्योंकि पहले का समय अब का समय में बहुत अंतर है। पहले गर्ल्स को इनकम करने का कोई टेंशन नहीं था, और पहले की सिचुएशन, अभी की सिचुएशन, फिर आने वाली सिचुएशन में बहुत अंतर हो जाएगा। तो इस अंतर को आपकी दादी अम्मा नहीं देख सकती हैं और बहुत दादी देखती भी हैं। तो यहाँ पे आपको उनको रिस्पेक्ट देना है, चुप रहना है, क्योंकि आप अपनी दादी अम्मा को बदल नहीं सकती हो, अपने पेरेंट्स को हम बदल नहीं सकते हैं, वो गॉड गिफ्टेड हैं। तो उन्हें वो जैसे हैं वैसे हमको एक्सेप्ट करना है और उन्हें भला बुरा भी नहीं कहना है, उनका रिस्पेक्ट करें, चुप रहें। दूसरा पॉइंट है self control. आपको अपने आप पे कंट्रोल रखना चाहिए, पेशेंस रखना चाहिए। कहने का मतलब कि कोई भी ऐसा पर्सन नहीं होना चाहिए कि आपको तुरंत गुस्सा दिला दे कुछ बोलकर, ऐसी बा-, ऐसी बातें आपके बारे में बोल दे कि आपको गुस्सा आ जाए, या आपको ऐसी ऐसी बातें बोल दे कि आपको वो तुरंत रुला दे, या आपको ऐसी ऐसी बातें बोल दे कि आप हंस दो। कहने का मतलब है आपका रिमोट कंट्रोल जो है आपके हाथ में होना चाहिए, किसी और के हाथ में नहीं कि कोई आपको गुस्सा दिला दे कुछ कह के, या कोई आपको रुला दे। तो इससे क्या होगा कि आप एक बोल्ड लड़की, एक स्ट्रॉन्ग लड़की का इमेज होगा घर पे भी और घर से बाहर भी। चाहे आप जहाँ स्टडी करती हो, स्कूल कॉलेज में या ऑफिस में अगर काम करती हैं तो वहाँ इस तरह से आपका जो व्यक्तित्व है वो स्ट्रॉन्ग व्यक्तित्व होगा, उसमें निखार होगा। लोग समझ जाएंगे कि इसे टस से मस नहीं किया जा सकता, इरादे की बहुत पक्की है और ये जो कहती है वो करके भी दिखा देती है। तो आपको किसी को भी आपके हाथ की कठपुतली आप किसी की नहीं बनोगी कि वो जब चाहें आपको हंसा दे रुला दें, क्योंकि वो समझ जाते हैं कि इसका खुद का माइंड बहुत है, बहुत दिमाग है, ये हमारे कहने से, क्योंकि बहुत सारे लोग हमारा इस्तेमाल कर लेते हैं। अगर हम भावुक होते हैं, भावना में बह जाते हैं, तो हर लोग हमें रुला देते हैं, इमोशनल ब्लैकमेल करके हम जो नहीं करना चाहते वो भी हमें करना पड़ता है। और बहुत सारा कभी-कभी ऐसा होता है कि हम गुस्सा नहीं करना चाहते, हम कूल रहना चाहते हैं, जानते हैं कि हाँ गुस्सा होने से हमारा नुकसान होगा, लेकिन कुछ लोग हमें गुस्सा दिला देते हैं और हम उस में मतलब गुस्सा कर लेते हैं, जिससे हमारा खुद का नुकसान हो जाता है। तो अपने पे इस तरह से आपको सेल्फ कंट्रोल, अपने मन पे कंट्रोल रखना होगा, जिससे कि आपको कभी कोई इस्तेमाल ना कर सके। तीसरा पॉइंट है सेल्फ डिसिप्लिन। कहने का मतलब है आपका अनुशासन, आपको अपने ऊपर अनुशासन खुद रखना है। जैसे बहुत लड़की की आदत होती है, गर्ल्स की, बेटी की, कि अलार्म लगा लेती है, मम्मी सुबह इतने बजे मुझे उठा देना, मुझे पढ़ाई के लिए उठना है या स्कूल मॉर्निंग है जाना है, कोचिंग जाना है। तो क्यों मम्मी क्यों उठा देगी? आप खुद सेल्फ डिसिप्लिन रहो कि आपको पता है कि आपको कब उठना है, तो ऐसा करने से अलार्म से पहले आप उठ जाओगे। तो आपको अपना टाइम टेबल, अपने आप को डिसिप्लिन में आपसे अच्छा कोई नहीं रख सकता है। किसी पे डिपेंड मत रहो, सेल्फ डिसिप्लिन खुद रहो। अनुशासित जीवन जो जीता है वो एक दिन सफल ज़रूर होता है। महात्मा गांधी ने भी कहा है, वो खुद बहुत अनुशासित रहते थे। तो जितनी भी लड़कियां हैं वो सेल्फ डिसिप्लिन को ज़रूर मेंटेन करें और अपने जीवन में आगे बढ़ें। फोर पॉइंट्स है, मेंटली स्ट्रांग रहें, फिजिकली फिट रहें, स्ट्रांग रहें, अपनी हेल्थ की वाट मत लगाओ। आजकल जो बच्चे हैं, गर्ल्स भी हैं, लड़कियां हैं, उस जो पौष्टिक भोजन है उसको नहीं खाती हैं। पिज़्ज़ा, बर्गर, मैगी, चाउमीन, हल्का फुल्का नाश्ता से उनका काम चल जाता है। तो ऐसा नहीं करना है, आपको बैलेंस डाइट, प्रॉपर डाइट ज़रूर लेना है, फिजिकली फ़िट रहना है, स्ट्रॉन्ग रहना है, अपने स्वास्थ्य का, हेल्थ का ज़रूर ध्यान रखें। सुबह जल्दी उठें, मॉर्निंग वॉक करें, वर्कआउट करें, अपने मतलब मेडिटेशन करें, कुछ भी करें, अपना हेल्थ का प्रॉपर आप ध्यान रखें, क्योंकि हेल्थ बहुत ज़रूरी है लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, स्ट्रॉन्ग बनने के लिए। Bold लड़की बनना है तो bold जैसा बॉडी भी तो आपकी होनी चाहिए। आप bold मन से बनोगी, देखने में अगर आपकी बॉडी अच्छी नहीं रहेगी, स्ट्रॉन्ग नहीं रहेगी, पतली दुबली रहोगी कि ऐसा लगे कि एक हवा का झोंका से आप उड़ जाओगी, तो ऐसी पतली दुबली बॉडी जो होती है वो भी एक मजाक का पात्र बनने के लिए काफ़ी है। तो आपको इसलिए हेल्थ पे पूरा फोकस करना है, हेल्थ अच्छा रखना है, स्किन अच्छा रखना है, नीट एंड क्लीन होना चाहिए, चेहरा भी चमकता हुआ होना चाहिए, हेयर अच्छा होना चाहिए, लुक्स अच्छी होनी चाहिए, नेल अच्छी होना चाहिए, हर चीज़ प्रॉपर होना चाहिए, हर चीज़ पे फोकस करना है। और पीरियड्स के टाइम में अपनी पर्सनल हाइजीनिक का आपको ध्यान रखना है। स्पेशल उस समय क्या खाना है क्या नहीं खाना, चिड़चिड़ापन होते हैं, हार्मोन्स चेंज होते हैं, शरीर में बहुत सारी आपको गुस्सा भी आता होगा, तो ऐसे समय में आपको थोड़ा सा मतलब अच्छा खाना खाना है, अपना प्रॉपर ध्यान रखना है। इस तरह से आप एक मेंटल स्ट्रॉन्ग और bold girl बन सकती हैं। फाइव पॉइंट से shyness ख़त्म करें। साई गर्ल होती हैं जिनमें कॉन्फिडेंस तो बहुत होता है, लोगों से जब बात करती हैं बहुत अच्छे से बात कर लेती हैं, आंखों में देखकर भी बात कर लेती हैं, लेकिन जब उनमें शर्माना, शर्म जो होती है, जैसे साई गर्ल है तो शर्माने की वजह से सारा टैलेंट उनका धरा का धरा रह जाता है, वो उस, उसे दिखा ही नहीं पाती हैं। तो यहाँ आपको समझना होगा कि shyness जो है वो कहाँ सही है। अगर आप शर्माते हो तो कोई बात नहीं है, ये नेचर है, गर्ल्स का नेचर है कि वो शर्माती है, इसमें ये आपकी कमी नहीं है। लेकिन जहाँ आपको कॉन्फिडेंस दिखाना है वहाँ आपको shyness ख़त्म करना चाहिए। तो उसके लिए आपको जो है कंफर्टेबल कपड़े पहनना चाहिए। और एक बात मैं बता दूँ, bold girl का मतलब ये नहीं होता है कि आप छोटे कपड़े या कम कपड़े पहनोगी तभी bold girl कहलाओगी या bold लड़की है, ऐसा नहीं है।
फिल्मों में देख के ऐसा, फिल्मों में कहा जाता है वो bold हीरोइन है, कम कपड़े पहनी हुई है, तो ऐसा नहीं है। आपको रियल लाइफ उस लाइफ से अलग होती है। तो आपको कपड़े कंफर्टेबल पहनने हैं और जो आपको अच्छा लगता है, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, वैसी ही आपको कपड़े पहननी है। छोटे कपड़े bold girl बनने के चक्कर में नहीं पहनना है। इस बात का भी अब ख़ास ध्यान रखें। और जहाँ ज़रूरत हो वहाँ शरमाएँ, जहाँ ज़रूरत नहीं हो नहीं शरमाएँ। जॉब के हिसाब से, जहाँ स्टडी करती है उसके हिसाब से वहाँ अगर पहनना है तो आपको वैसे कपड़े पहनने चाहिए, उसमें कोई शर्म की बात नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट है आत्मनिर्भर बनो, सेल्फ डिपेंडेंट गर्ल बनो। उम्मीद किसी से मत रखना कि बड़ा होके भाई कुछ देगा या पति इनकम करेंगे तो देंगे। क्या हमारी सोच कुछ डिफरेंट नहीं हो सकती है? जैसे कि हम उनसे ऊपर उठें, कुछ सोचें, अपने फ्यूचर प्लानिंग करें, फ्यूचर बनाएं और इतना ज़्यादा इनकम करें कि हमें किसी से लेने की हेल्प की ज़रूरत ना पड़े, हम किसी पे आश्रित ना रहें। ये सोच एक इंडियन लड़की की बहुत ज़रूरी है, चाहे आप किसान की बेटी हो, चाहे इंजीनियर की बेटी हो, किसी की भी बेटी हो, किसी भी बद से बदतर सिचुएशन में आप हो, लेकिन आप आत्मनिर्भर बनने के बारे में ज़रूर सोचो और आत्मनिर्भर बनो, क्योंकि जैसा हम सोचते हैं वैसा ही बनते हैं। अपने लाइफ में एक माचिस की तिल्ली ज़रूर जलाओ, जिससे कि आपके लाइफ में अंधेरा छट जाए और आप भी इनकम जनरेट कर सको और आत्मनिर्भर बन सको और जीवन में आगे बढ़ो। आपको आत्मनिर्भर लड़की बहुत ज़रूरी है बनना, आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि जीवन भर आप स्वाभिमान के साथ जी सकते हो। किसी के आगे हाथ फैलाने की आपको कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एटलीस्ट कम से कम आप मेहनत की रोटी तो खा पाओगे। इतना आपको ज़रूर अर्न करना चाहिए। शुरू से ही ऐसी आदत होनी चाहिए, स्वाभिमानी बनो। bold girl बनना है तो bold girl किसी के आगे झुकती नहीं है, प्यार के लिए गिड़गिड़ाती नहीं कि मुझसे मुझे प्यार दो, मुझे अपना बना लो, या कोई रिच लड़का देख के उसके पीछे नहीं भागती है कि शादी हो जाएगी तो वो कमाएगा, मैं जीवन भर बैठ के खाऊंगी। नहीं, आपकी अपनी काबिलियत होनी चाहिए। जियो अपने दम पर जियो, अपनी काबिलियत, अपनी टैलेंट को इम्प्रूव करो, पहचानो। इस तरह से आप bold girl बन सकती हो। जैसे एक कार भी आपकी होनी चाहिए, उसमें ड्राइविंग करना भी आपको, आपकी सीट अपनी होनी चाहिए। ये नहीं कि आप अपने हस्बैंड के बगल में बैठो, कार भी आपकी, सीट भी आपकी और उस गाड़ी को चलाना भी आप ही को आना चाहिए। इस तरह से आप bold girl बन सकते हो। तो अभी से ही इसकी ट्रेनिंग स्टार्ट करो, माइंड मेकअप करो, माइंड सेट करो कि मुझे bold girl बनना है, मुझे आत्मनिर्भर बनना है, किसी के सामने गिड़गिड़ाना नहीं है, सेल्फ रिस्पेक्ट करना है, अपनी रिस्पेक्ट करनी है और सेल्फ रिस्पेक्ट का पूरा पूरा ध्यान रखना है।
कभी आपके जीवन में बुरा वक्त आता है तो ये सोचना है कि ये वक्त भी बीत जाएगा और फिर एक नई किरण आएगी, सुबह ज़रूर होगा। इस विश्वास के साथ अपने लाइफ में आगे बढ़ो और मेहनत करो। कोई भी एक गोल सेट करो और मेहनत करो, लाइफ में आगे बढ़ो। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही यूजफुल रही होंगी। अगर अच्छी वीडियो लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।